Hello students, very good afternoon. Welcome to agriculture Adda247। तो agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग करने वाले हैं animal husbandry की क्लास, राइट। तो गाइज आज हम लोग animal husbandry के बहुत सारे क्वेश्चंस को करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है कि मंडे ट्यूसडे होती है आपकी animal husbandry की क्लास और ये सब्जेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके IBPS AFO के एग्जामिनेशन के लिए, राइट। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। लेकिन उससे पहले आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि गाइज अगर आप पहली बार agriculture adda247 के चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर, कर दीजिए और साथ ही साथ Adda247 के ऐप को भी डाउनलोड करिए, क्योंकि ऐप पर मिलते हैं आपको आ, ये मॉक टेस्ट और बैच को रिड्यूस करने वाले के लिए कॉइन्स भी, I mean batch के प्राइस को रिड्यूस करने के लिए कॉइन्स भी अवेलेबल होते हैं। और इसी के साथ साथ और भी जो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, तो उनके लिए अगर आप ऐप इंस्टॉल कर देते हो तो सबसे पहले बेनिफिट आपको मिलता है, ठीक है। तो चलिए गाइज आज की क्लास हमारी स्टार्ट करते हैं animal husbandry की। तो very good noon S K Singh, welcome in the session. <clears throat> चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। तो गाइस सबसे पहले ये आज की क्लास की पूरा ये IBPS SO की क्लासेस का आपका पूरा टाइम टेबल है, राइट। सबसे पहले मॉर्निंग में संदीप सर की क्लास होती है टेन ए एम पे, फिर उसके बाद इलेवन ए एम पे मीनाक्षी मैम की क्लास होती है, ट्वेल्व पी एम पे आकाश सर की, वन पी एम पे वर्षा मैम की और टू पी एम पे जैसा कि आप देख सकते हो मेरी क्लास होती है, राइट। तो गाइस ये आपका IBPS SO का पूरा टाइम टेबल है, इसके अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस होती हैं, राइट। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, cattle and buffalo family is Bovidae, Suidae, Equidae and Camelidae. तो अब बताइए गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, बताइए। Cattle cattle and buffalo belongs to the family is, cattle और बफेलो की कौन सी फैमिली है, बताइए guys. Cattle and buffalo to the family is, इनकी फैमिली क्या होगी? हाँ जी श्यामू वर्मा, हाँ जी very good, very good afternoon. Diwakar Singh A, Shyamu Verma A, okay ठीक है। गाइस देखिए बाकी स्टूडेंट भी आंसर कीजिए, ठीक है। Mister landscaper A is correct, okay ठीक है।
हम्म, अंजलि था, A is correct. Okay okay, तो गाइज इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। बाकी स्टूडेंट्स भी देखो, जितने स्टूडेंट्स देखते हैं ना उतने स्टूडेंट आंसर किया करो, ठीक है। अ, तो गाइज इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बोविडी, ठीक है। ए इसका करेक्ट आंसर है, that will be a Bovidae. तो अगर हम इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं गाइज, तो देखिए cattle and buffalo belongs to the family of Bovidae. Cattle and buffalo जो है जनरली ये आपके बोविडी फैमिली को बिलोंग करते हैं, ठीक है। और <clears throat> the family Bovidae which include antelopes, cattles, duikers, uh, gazelles, uh, goats and sheep is the largest family with, uh, within the Artiodactyla, right? और मेनली यहाँ पर एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होता है इनका, these have non deciduous horns, इनके नॉन डेसिडुअस हॉर्न्स होते हैं, plus <clears throat> they are, uh, and, uh, unbranched horns. तो इनके जो हॉर्न्स होते हैं जनरली अनब्रांच्ड होते हैं और नॉन डेसिडुअस होते हैं, ठीक है। तो कैटल्स के हॉर्न्स डेफिनेटली यार अनब्रांच्ड होते हैं, ऐसा नहीं है कि एक, uh, हॉर्न निकले हुए और कहीं से उनकी और ब्रांचेस निकल रही हैं, कहीं से और ब्रांचेस निकल रही हैं, ऐसा तो नहीं होता। और डेसि-, नॉन डेसिडुअस होते हैं, गिरते भी नहीं है अपने आप से, है ना। डेसिडुअस मीन्स जो खुद से गिर जाते हैं, तो ऐसे हॉर्न्स भी जनरली बोविडी फैमिली के अंडर नहीं देखे जाते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं गाइज। हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, this year next question, foot and mouth disease are caused by. तो फुट एंड माउथ डिजीज कौन कॉज करता है? Viruses, bacteria, fungus and none of these. तो अब बताइए गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? क्या <clears throat> foot and mouth disease is caused by, foot and mouth disease जो है कौन कॉज करता है? It is caused by the viruses, it is caused by the bacteria, by fungus and none of these. तो एफ एम डी जो कि फुट एंड माउथ डिजीज है ये कौन कॉज करता है बताइए? Okay, Shakir Ali Singh B is correct. Okay, mister landscaper B. Okay, Priya Singh virus. Okay, miss, हाँ ठीक है ठीक है मिस्टर लैंडस्केपर आपका आंसर मैंने देख लिया, bacteria. Okay, Diwakar Singh is also saying B is correct. Okay, Kumari Simran A is correct, ठीक है। Shyamu Verma virus is correct. Okay, तो बताइए गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? कॉजल ऑर्गेनिज्म हो जाएगा इसके लिए, फुट एंड माउथ डिजीज के लिए जनरली वायरस, ठीक है। यहाँ पर जो वायरस है ये बेसिकली आपका वायरल इन्फेक्शन होता है, तो यहाँ पर कॉजल ऑर्गेनिज्म हो जाएगा आपका वायरस, ठीक है। तो फुट एंड माउथ डिजीज की जब हम बात करते हैं गाइस, तो this is acute infectious disease caused by the virus. Virus जो है इस इन्फेक्शन को कॉज करता है, ठीक है। और इसमें जनरली आपके सेवन टाइप के वायरसेस आते हैं जो बहुत ही एक ही जैसे सिम्टम्स को प्रोड्यूस करते हैं, which is produce similar type of symptom, और बहुत ही सीवियर इन्फेक्शन ये कॉज करते हैं, ठीक है। तो गाइस ये जो एफएमडी का जो इन्फेक्शन है जनरली ये डोमेस्टिक एनिमल्स में ज़्यादा देखा जाता है, ठीक है। ये जो इन्फेक्शन है ये जनरली आप डोमेस्टिक एनिमल्स में ज़्यादा देखते हो। कहाँ पर? डोमेस्टिक एनिमल्स में ये एफएमडी का जो इन्फेक्शन है फुट एंड माउथ डिजीज़ का, जिसको हम हिंदी में खुरपका और मुंहपका भी बोलते हैं, तो ये इन्फेक्शन जनरली आपका डोमेस्टिक एनिमल्स में ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट में हम चलते हैं, which one of the following is chromosome number of cow is 12, 36, 34 and 60। आपको ये बताना है कि काउ में टोटल कितने क्रोमोसोम नंबर होते हैं, बताइए। 12 होंगे, 36 होंगे, 34 होंगे या फिर 60 होंगे, बताइए। What is the chromosome number of cow? Cow का क्रोमोसोम नंबर क्या होता है? हाँ, श्यामू वर्मा का आंसर आया है सी, ओके, 60, ओके। शाकिर अली का भी आंसर आया है 60। आ, शबीहा सुल्ताना का आंसर आया है 60, ओके, ठीक है। गाइस बाकी स्टूडेंट भी आंसर कीजिए, क्या करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए, बताइए। काउ का क्रोमोसोम, काउ में कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं बताइए। तो क्रोमोसोम नंबर ऑफ काउ, हाँ Diwakar is also saying D is correct, okay ठीक है। Nadeem is also saying D is correct, 60, okay ठीक है। हाँ तो गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 60, ठीक है। काउ के अगर हम क्रोमोसोम नंबर की बात करते हैं तो 60, और 60 कैसे है तो ये भी देख लीजिए। तो 60 chromosome including 58 autosomes and 2 sex chromosome. तो गाइज अगर हम इसमें कंप्लीटली बात करें तो 58 जो है वो ऑटोनॉमस क्रोमोसोम है, और जो सेक्स डिटरमाइन करने वाले क्रोमोसोम है वो सिर्फ 2 क्रोमोसोम है, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए आपके पास 60 क्रोमोसोम, मतलब सेक्स क्रोमोसोम जो होंगे वो 1 पेयर क्रोमोसोम होंगे, ठीक है, 1 पेयर क्रोमोसोम होंगे, और बाकी जो हमारे पास है टोटल 58, ये क्या हो जाएंगे, ये टोटल 58 जो है ये ऑटोनॉमस क्रोमोसोम हो जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं, anthrax is a dash disease. तो एंथ्रेक्स कैसी डिजीज है बताइए। Fungal disease, it is a bacterial disease, it is algal disease और इट इज वायरल डिजीज। तो आपको बताना है कि ये किस तरीके का इन्फेक्शन है, ठीक है।
ये किस तरीके का इन्फेक्शन है? It will be your fungal infection, it will be bacterial infection, it will be algal infection और it will be viral infection. तो जो एंथ्रेक्स है ये किस तरीके का इन्फेक्शन है बताइए। Okay, Shakir Ali, Diwakar bacterial infection. Okay, Shabiha Sultana bacterial infection, Kumari Simran B, okay, Shyamu Verma bacterial infection, Priya Singh bacterial infection, Anjita yes guys बिल्कुल बिल्कुल, हाँ राकेश कुमार बिल्कुल सही आंसर दिया है गाइस। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अगर हम एंथ्रेक्स की बात करते हैं तो एंथ्रेक्स जो है ये बेसिकली आपका एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है। हाँ तो बिल्कुल जितने स्टूडेंट्स ने बैक्टीरियल आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। तो गाइज ये जनरली एक रॉड शेप्ड बैक्टीरिया कॉज करता है, ठीक है। एंथ्रेक्स का जो इन्फेक्शन है ये एक रॉड शेप बैक्टीरिया कॉज करता है, ठीक है। और this is actually the serious infection, ये काफ़ी सीवियर और सीरियस इन्फेक्शन होता है, ठीक है। And it is basically caused by the Bacillus anthracis. तो बैसिलस एंथ्रेसिस इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म है और बैसिलस एंथ्रेसिस जो है गाइज ये एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, ठीक है। This is actually the gram positive bacteria जो कि रॉड शेप बैक्टीरिया होता है और काफ़ी ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन ये कॉज करता है, ठीक है। Secondly it occurs naturally in the soil and commonly affect the domestic and wild animal around the world. तो ये दोनों टाइप के एनिमल्स को अफेक्ट करता है। अगर हम डोमेस्टिक एनिमल्स की बात करते हैं तो डोमेस्टिक एनिमल्स में भी इन्फेक्शन कॉज करता है। इसके अलावा ये आपके जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं वाइल्ड एनिमल्स में भी इन्फेक्शन करता है। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो it can infect the wild animal as well as the domestic animal, दोनों में इन्फेक्शन कॉज करेगा। बहुत ही सीवियर इन्फेक्शन कॉज करता है क्योंकि बैसिलस एंथ्रेसिस, बैसिलस जो है गाइज ये आपका स्पोरुलस बैक्टीरिया होता है, मतलब स्पोर फॉर्मर, ये क्या करता है स्पोर्स बनाता है अपने, ठीक है। और इसके अपने स्पोर बनाने की वजह से ये किसी भी टेम्परेचर पे सर्वाइव कर देता है, हाई टेम्परेचर पे भी और लो टेम्परेचर पे। तो ये दोनों कंडीशन में इन्फेक्शन ईजीली कर सकता है, ठीक है। ये दोनों कंडीशन में इन्फेक्शन इजीली करता है और जब ये बॉडी में एंटर करता है तो उसके बाद बहुत ही सीवियर इन्फेक्शन ही कॉज करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं people can people can get sick with the uh, with the anthrax if can uh, get contact with the infected animal or contaminated animal product. तो बेटा ये, ये जो इन्फेक्शन है this is actually we can call it zoonotic infection, ठीक है। हाँ तो दिवाकर ने बिल्कुल सही बताया है, this is also the zoonotic infection, क्योंकि ये इन्फेक्शन जो है ये ह्यूमंस में भी स्प्रेड करता है। देखो काफ़ी सारे इन्फेक्शन होते हैं जो आपके जोनोटिक होते हैं। जोनोटिक मीन्स जो आपके कैटल्स हैं, कैटल्स से ये जो इन्फेक्शन जनरली क्या होते हैं ह्यूमन बींग्स में आते हैं, ठीक है। जैसे आप उनका कोई भी प्रोडक्ट कंज्यूम करते हो, जैसे पोल्ट्री में हम क्या करते हैं, पोल्ट्री में हम मीट कंज्यूम करते हैं, एग कंज्यूम करते हैं, कैटल्स में हम क्या करते हैं, मिल्क को कंज्यूम करते हैं। तो जनरली अगर उनमें, उन एनिमल्स में अगर कोई इन्फेक्शन है तो वो इन्फेक्शन जब आप उनका प्रोडक्ट कंज्यूम कर रहे हो और वो इन्फेक्शन आपकी बॉडी में भी हो रहा है तो that is called zoonotic infection, ठीक है। हम उसको क्या बोलते हैं, जूनोटिक इन्फेक्शन बोलते हैं। तो ये जो बैसिलस एंथ्रेसिस है, ये एंथ्रेक्स इन्फेक्शन अगर किसी भी कैटल में कॉज करता है तो उससे रिलेटेड अगर आप उससे रिलेटेड अगर आप कोई भी प्रोडक्ट कंज्यूम करते हो, उसका मिल्क कंज्यूम कर रहे हो, उसका मीट कंज्यूम कर रहे हो, तो वो बैक्टीरिया आपकी बॉडी में भी ट्रांसफर होता है और आपको भी इन्फेक्ट कर देता है, ठीक है। तो this is actually the zoonotic infection, ठीक है। हम इसे जूनोटिक इन्फेक्शन भी कहते हैं, ठीक है। वो तो तब <coughs> टीबी होता है, हम्म, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट में हम आ जाते हैं गाइज। नेक्स्ट हो जाएगा आपका fat content in Murrah milk is. तो मुर्रा जो बफेलो है इसमें फैट कंटेंट कितना होता है इसके मिल्क में? सेवन परसेंट होगा, फाइव परसेंट होगा, टेन परसेंट होगा या फिर इलेवन परसेंट होगा? बताइए गाइस। ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है आईबीपीएस में, ठीक है। ये क्वेश्चन आईबीपीएस में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है। IBPS AFO में पूछा जा चुका है मुर्रा का फैट कंटेंट। चलिए बताइए गाइस करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? <coughs> बताइए गाइस यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? मुर्रा के मिल्क में, मुर्रा बफेलो के मिल्क में फैट कंटेंट कितना होता है? ओके हाँ, Chandrashekhar seven percent, okay, Anjitha, Rishi Sunak seven percent, Shyamu Aditya seven percent, okay, Vijay Lakshmi Behera, Harsh Harshvardhan का भी आंसर आया है ए, ओके ठीक है, विजय लक्ष्मी का भी सेवन है, C R Priya Singh, Kuldeep, Akash Chaudhary, very good guys. हाँ शबीहा, सारे स्टूडेंट ने सेवन परसेंट आंसर किया। हाँ दिवाकर और शाकिर अली का भी आंसर सेवन परसेंट है, बिल्कुल सही आंसर किया गाइस। फैट कंटेंट जो होता है मुर्रा के फैट में जनरली सेवन परसेंट होता है, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर किया आप लोगों ने। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए। First Dolly clone is made in horse, sheep, goat and cow. अब बताइए जो पहला क्लोन था, ठीक है, डॉली क्लोन, वो जनरली किस में बनाया गया था? हॉर्स में बनाया गया था, शिप में बनाया गया था, गोट में बनाया गया था या फिर काउ में बनाया गया था? बताइए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ नागापुरी भी सेवन परसेंट, ठीक है। चलो अब बताओ। ओके दिवाकर का आंसर आ गया है शीप, ओके शबीहा का भी आंसर आया है शीप, ठीक है, शामू का भी आंसर आया है sheep, Chandrashekhar, Shakir Ali, very good guys, Preeti, Vijay Lakshmi, Anjitha, Diwakar, हाँ ठीक है, दिवाकर आपका आंसर मैंने देख लिया था। ओके स्कॉटलैंड, अच्छा ठीक है।
Muzammil, sheep, okay. Maximum students are saying sheep is correct. Yes guys, हाँ ऋषि सुनक सी आर सबने शीप आंसर किया है, बिल्कुल सही आंसर किया है गाइस, शीप। तो फर्स्ट जो डॉली क्लोन है ये किसमें बनाया गया था? शीप में बनाया गया था, ठीक है। चलो इसका एक्सप्लेनेशन भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो Dolly was not the first ever cloned mammal, but that honour belongs to the another sheep which was cloned from the embryo cell and born in 1984 in Cambridge, UK. ठीक है, तो ये जो थी ये शिप के थ्रू बना, शिप में बनाया गया था, ठीक है, शिप में इसको बनाया गया था। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Which one of the following is is the director of NDRI, National Dairy Research Institute. तो इनमें से आपको ये बताना है कि एनडीआरआई के डायरेक्टर कौन है, ठीक है। M S Chauhan, Verghese Kurien, R R A Marathe and none of these. बताइए। हाँ जी, fitness freak, very good afternoon. चलिए बताइए गाइज इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? <clears throat> डायरेक्टर ऑफ एनडीआरआई, एनडीआरआई के डायरेक्टर कौन है बताइए इनमें से। एम एस चौहान है, वर्गीस कुरियन है, R R A R A Marathe हैं, या फिर आपके नन ऑफ दीस होगा, बताओ। Verghese Kurien, okay very good, ठीक है। शबीहा का आंसर आया है वर्गीस कुरियन, दिवाकर का आंसर आया है बी, ओके ठीक है। शाकिर अली का भी आंसर आया है बी, राकेश कुमार का भी आंसर आया है बी, ओके ठीक है। शुभम का आंसर आया है बी, ओके ठीक है। फिटनेस फ्रीक ने ए आंसर किया है, शुभम त्यागी का आंसर आया है बी, ओके। शुभम वर्मा का आंसर आया है बी, आकाश चौधरी का आंसर आया है ए, कुलदीप कुमार ने भी ए आंसर किया है, सी आर मराठे, ओके ठीक है, सी आंसर किया है। Aditya Behera D, okay. Rishi Sunak, M S Chauhan, okay ठीक है। बताओ गाइस बताओ, देखो जितने स्टूडेंट देखते हो ना यार उतने स्टूडेंट आंसर किया करो, फिर क्लास ज्यादा अच्छा लगता है, है ना। ओके तो गाइज यहाँ पर हम अगर करेक्ट आंसर देखें तो एम एस चौहान जितने स्टूडेंट ने आंसर किया है बिल्कुल सही आंसर किया है, ठीक है। यार वर्गीस कुरियन को ना फादर ऑफ फ्लड रिवोल्यूशन जरूर बोला जाता है, लेकिन वो एनडीआरआई के डायरेक्टर नहीं है, ठीक है। I think कि आप लोगों ने फ्लड रिवोल्यूशन को शायद उससे कनेक्ट कर लिया है, ठीक है। फ्लड जो है ये sorry operation flood, revolution flood नहीं, सॉरी ऑपरेशन फ्लड, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड से आप लोगों ने उसे इंक्लूड वो कर दिया है, वो कर दिया है, कनेक्ट कर लिया है। वर्गीस कुरियन ऑपरेशन फ्लड तो लेकर के आए थे, फादर ऑफ इन्हें वाइट रिवोल्यूशन तो बोला जाता है, लेकिन ये इन्होंने एनडी ये एनडीआरआई के डायरेक्टर नहीं है। एनडीआरआई के जो डायरेक्टर हैं वो एम एस चौहान है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा गाइज इस बात को, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अनिल श्रीवास्तव, हाँ जी, तो अभी इनमें से पूछ रही हूँ मैं कि इनमें से कौन से होंगे, तो इनमें से एम एस चौहान है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका, the National Dairy Development Board was founded in, NDDB कब आपका आ, कब आपका फर्स्ट टाइम कब फाउंड करा गया था? 1970 में, 99 में, 94 में या 1965 में? तो फर्स्ट टाइम फाउंडेड ये sorry NDDB was first time founded in the year 1970, 99, 94 और 65। अब बताइए। हाँ मनीष शाह चौहान, हम्म बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ऑपरेशन फ्लड 1972 99, ओके ठीक है। अब बताइए गाइज इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर क्या होगा? NDDB was founded in the year, कौन से ईयर में? Okay D Rakesh Kumar, D Vijay Lakshmi A, okay यहाँ पर सबके आंसर चेंज हो गए, ठीक है। Chandrashekhar 65, 1965 D, okay. Ganesh Kumar 1965, ठीक है। Fitness freak 1965, okay. Kuldeep Kumar 1965, okay. Seena Yadav is also saying 1965 is correct. Fitness freak 1965 is correct, okay. NDRI, ठीक है। ओके मोहम्मद माजामिल हाशमी 1965, Aditya Behera 1965, yes guys 1965 correct answer है, ठीक है। तो एनडीडीबी जो है basically NDDB was founded in the year 1965, ठीक है। To replace the exploitation with empowerment, tradition with modernity, stagnation with the growth, and transforming the dairy into the equipment for the development of uh, India's rural people. तो गाइज क्यों ये इसको स्टैब्लिश करा गया था? इसको स्टैब्लिश इसलिए करा गया था ताकि आपके जो रूरल पीपल हैं, ठीक है, जो रूरल पीपल हैं उनके जिया जो आपकी रूरल इकोनॉमी है उसको बढ़ाया जा सके, क्योंकि आप सभी को पता है कि भाई जो हमारी रूरल इकोनॉमी है वो ज़्यादातर कैटल्स पे बेस्ड है, मिल्क पे बेस्ड है, राइट। तो इसलिए एनडीडीबी को 1965 में इसको पहली बार स्टैब्लिश करा गया था ताकि जो रूरल इकोनॉमी है उसको भी क्या करा जा सके, रूरल पीपल को भी क्या करा जा सके, रूरल पीपल का डेवलपमेंट करा जा सके, इंडिया के जो रूरल इंडिया के जो रूरल पीपल है उनका डेवलपमेंट करा जा सके, उनकी जो इकोनॉमी है उसको अच्छे से बूस्टअप करा जा सके, क्योंकि वो किस पे बेस्ड है, जो आपके मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, मिल्क है, उस पे बेस्ड है, ठीक है, इसलिए इसको स्टार्ट करा गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। Salted meat of pig is known as, तो पिग के सॉल्टेड मीट को क्या बोला जाता है बताओ? अमूल दूध पीता है इंडिया, हाँ बिल्कुल भाई अमूल दूध पीता है इंडिया, ठीक है। चिवॉन, मटन, बेकन या फिर चिकन। अब बताइए गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? The National Dairy Development Board, बताइए।
The National Dairy Development Board, uh, sorry, uh, the salted meat uh, of pigs is known as, sorry वो पहला क्वेश्चन था ना तो वो दिमाग में वही घूम रहा है, बताइए। Salted meat of pig is known as, pig के सॉल्टेड मीट को क्या बोला जाता है गाइस, बताओ बताओ जल्दी से बताइए। सॉल्टेड मीट को क्या, अच्छा बेकॉन, ओके ठीक है, bacon, okay. Hmm Shubham C, okay, Aditya Behera, ठीक है, bacon, bacon, okay. Most of the students are saying bacon is correct. हाँ जी गाइस, बिल्कुल बिल्कुल बेकॉन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो सॉल्टेड मीट होता है पिग का, उसको हम क्या बोलते हैं, बेकॉन बोलते हैं। बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है, ठीक है। So bacon, bacon is a meat product made from the, make from the cured pork. अच्छा गाइस मुझे ये बताओ कि काउ के, काउ के मीट प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं, काउ एंड बफेलो के मीट प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं आप लोग मुझे बताओ। काउ एंड बफेलो के मीट प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं बताओ। शेवन बकरी, ओके ठीक है, अच्छा मटन शीप, ठीक है, बीफ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। काउ एंड बफेलो के मीट प्रोडक्ट को क्या बोला जाता है, बीफ बोला जाता है। पिग को क्या बोला जाएगा, बेकॉन। और शिवन किसको बोल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल गोट को बोला जाएगा, ठीक है, बीफ, हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल सही बताया है गाइस। श्यामू, कुमारी सिमरन, अमित, सीना, अंजिता, शबीहा, मनीषा, फिटनेस फ्रीक, दिवाकर, बिल्कुल सही बताया है गाइस, सब सही आंसर बता रहे हैं। हर्षवर्धन, शुभम, गणेश, सारे स्टूडेंट बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं, बीफ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए guys. Gestation period of buffalo in a days is, buffalo का गेस्टेशन पीरियड कितना होगा बताइए। 220 डेज, 270 डेज, 390 और 340 बताओ। बफेलो का गेस्टेशन पीरियड कितना होगा बताइए। What is the gestation period of buffalo? हाँ गोट का शिवॉन, ठीक है ठीक है बिल्कुल सही बताया है, ठीक है। चलो अब बताओ गाइस, बफेलो का गेस्टेशन पीरियड कितना होगा? 220 डेज, 270 डेज, 390 डेज और 340 डेज। अब बताइए। हाँ सब होशियार हैं, बिल्कुल होशियार हैं भाई, आप सभी लोग बहुत होशियार हो, है ना। चलो अब बताओ गाइज इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ।
Three ninety, three forty भी आंसर में आ रहा है, टू सेवेंटी भी आंसर में है, ओके ठीक है, नन ऑफ दीज भी आंसर में है, ठीक है, नन ऑफ दीज है, ओके अच्छा। Shubham Verma C, okay, three hundred ten days, okay ठीक है, three hundred ten, ten days, okay. Rishi Sunak three ninety days, okay. Seena Yadav three hundred ten days, option wrong, अच्छा ठीक है, two seventy two three ten days, okay ठीक है, two hundred seventy four to three twenty four, okay ठीक है, three hundred ten days, D okay, three forty, three forty, okay, three forty, ठीक है ठीक है ठीक है। चलो गाइस इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं हम। इसके लिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखो अगर हम ऑन एन एवरेज देखें ना तो 240 टू 334 को अगर हम टोटली इसको आ, देखें तो ये आपका 242 सॉरी 281 टू 334 डेज होता है। लेकिन अगर हम करेक्ट में देखें पूरा एक आ, अगर हम एक आ, सही अमाउंट देखें तो 310 डेज है, ठीक है। तो जितने स्टूडेंट ने 310 डेज बोला है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। ऑप्शन में हमारे पास 334 था तो थ्री फोर्टी था, तो देखो एग्जैक्ट थ्री फोर्टी भी नहीं है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा three two eighty one to three thirty four. Average अगर हम देखें तो टू एटी वन से, ठीक है, टू एटी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल वेरी करता है, ये बिल्कुल वेरी करता है टू सेवेंटी टू थ्री टेन तक। अगर हम एक एग्जैक्ट रेंज हमसे पूछी जाए तो थ्री हंड्रेड टेन है, एग्जैक्ट रेंज अगर हमसे पूछी जाए तो थ्री हंड्रेड टेन है, ठीक है। और वैसे अगर हम एज अ मतलब इसको पूरा अगर बहुत अच्छे से कंसीडर करें तो two eighty one, two eighty one से थ्री हंड्रेड थर्टी फोर डेज तक इसको कंसीडर कर सकते हैं। बात समझ में आई? टू हंड्रेड, टू एटी वन से थ्री, थ्री थर्टी फोर तक कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारे पास एक, एक अगर वो दे रखी है तो वो हो जाएगा थ्री हंड्रेड टेन। अगर इस सिंगल रेंज आपको चूज करनी है तो थ्री हंड्रेड टेन हो जाएगा, ठीक है। चलो हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऑप्शन यहाँ पर मैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही पूछ रही हूँ, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताओ। Morocco leather is prepared from, Morocco leather किससे बनाया जाता है बताओ? Camel, goat, sheep and all of the above बताओ। अब यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ? Camel, Morocco leather is prepared from camel, goat, sheep and all of the above बताओ बताओ। हाँ ठीक है, मैं चार्ट भी एक दिन बना के ले आऊंगी, ठीक है, सभी का गेस्टेशन पीरियड, ओके। चलो ठीक है, अब बताओ। गोट बकरी, ठीक है, आकाश चौधरी गोट मोरक्को बकरी का है, ओके ठीक है, गोट का। Maximum students are saying goat is correct, okay. Amit Kumar C is correct, sheep. Ganesh Kumar Raman D is correct, okay ठीक है।
हम्म Mohammad Muzammil A is correct, okay ठीक है। तो गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताओ? Shakir Ali B is correct. हाँ तो गाइज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा गोट इज करेक्ट, ठीक है, गोट यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, which state leading in a wool production in India is. India में अगर हम वूल प्रोडक्शन की बात करें तो नंबर वन पे कौन है बताओ? नंबर वन पे कौन होगा? जम्मू एंड कश्मीर, महाराष्ट्र, राजस्थान एंड कर्नाटका, बताओ। अब यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ? वूल प्रोडक्शन की अगर हम बात करें, ठीक है, वूल प्रोडक्शन की अगर हम बात करें इंडिया में तो सबसे ज्यादा यहाँ पर वूल प्रोडक्शन कौन करता है बताओ? वूल प्रोडक्शन यहाँ पर कौन करता है सबसे ज्यादा? जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र, राजस्थान एंड कर्नाटका, बताओ। राजस्थान, ओके, राजस्थान, जे एन के भी आंसर में है, okay. Rajasthan, Harshvardhan, Shakir Ali, Rakesh Kumar C is correct, Amit Kumar C is correct, okay, Nandisha P C is correct, Shashwat A is correct, okay ठीक है। ज्यादातर अच्छा ए और सी में कंफ्यूजन है, कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं राजस्थान है, कुछ कह रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर है, ठीक है। वूल प्रोडक्शन में, वूल प्रोडक्शन में किसका नंबर सबसे पहला होगा बताओ? तो वूल प्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं गाइस तो राजस्थान, ठीक है, वूल प्रोडक्शन में राजस्थान बहुत आगे है, ठीक है। तो basically Rajasthan is the largest wool producer and it is known as its for its superior carpet grade Chokla and Magra wool. तो इसको दोनों के लिए जाना जाता है, चोकरा एंड चोकला एंड मागरा वूल के लिए जाना जाता है, ठीक है। Carpet grade is basically rougher than appeared grade and account for 85% of India's production. तो भाई इंडिया में टोटल जितना प्रोडक्शन होता है उसमें से 85% प्रोडक्शन कौन देता है? हमारा एरिड जोन देता है, जो कि क्या है? राजस्थान। कौन देता है? हमारा एरिड जोन देता है राजस्थान, ठीक है। तो टोटल 85% प्रोडक्शन और ये काफी ज्यादा अमाउंट होती है, ठीक है। तो मैक्सिमम प्रोडक्शन की अगर हम बात करें गाइस, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन तो वो राजस्थान देता है और ये लगभग 85% तक प्रोडक्शन देता है पूरे इंडिया का, जो कि हमारा सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एरिड जोन से आता है, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Countries leading in the wool production in a world. अब आप अभी तो हमने स्टेट पढ़ा इंडिया में, वो भी, अब हमें पढ़ना है कंट्री में। तो कंट्री में वूल प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है ये आपको बताना है। न्यूजीलैंड में होगा, यूनाइटेड स्टेट में होगा, चाइना में होगा या फिर ऑस्ट्रेलिया में होगा। अब बताओ कंट्री लेवल पे, अब बताओ, अभी तक तो हम स्टेट लेवल पे पढ़ रहे थे, स्टेट लेवल पे कौन सा, अब ये बताइए कंट्री लेवल पे सबसे ज्यादा वूल प्रोडक्शन कौन करता है, कौन सा कंट्री करेगा बताओ। हाँ, श्यामू वर्मा का आंसर आया है D, Australia, okay. Fitness freak का आंसर आया है चाइना, ठीक है। Mohammad Muzammil D is correct, okay. Harshvardhan A is correct, ठीक है।
Vijay Lakshmi B is correct. Okay, Kuldeep का आंसर आया है डी, ठीक है। मनीषा पाटिल का आंसर आया है सी। श्यामू का आंसर आया है ऑस्ट्रेलिया। श्यामू आपका आंसर मैंने देख लिया है। Shakir Ali is also saying C is correct. Fitness freak answer change कर दिया है। अच्छा, ऋषि सुनक कैंगारू, कैंगारू, अच्छा okay okay Australia. Aditya Behera D is correct. Sheena Yadav, Ganesh Kumar, okay. Maximum student Akash, Aditya, Riya, Harshvardhan, सारे स्टूडेंट ऑस्ट्रेलिया आंसर करें। गाइस बिल्कुल सही आप लोग आंसर कर रहे हो, ऑस्ट्रेलिया करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगर हम कंट्री लेवल की बात करें कि कंट्री लेवल में वूल प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कौन सा कंट्री करता है, तो कौन सा करेगा? ऑस्ट्रेलिया करेगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए गाइस। क्या हो रहा है? चलो अब नेक्स्ट, हाँ तो Australia produces about 345 million kilos of wool every year, about one quarter of the world's wool, and this make Australia the world leading producer of the wool, followed by the China, Russia, New Zealand, Argentina, South Africa and UK and Uruguay. तो गाइज अब यहाँ पर आप सीक्वेंस देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन देता है। ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो 345 मिलियन किलोज ये वूल प्रोडक्शन करता है, about one quarter of the world wool. तो पूरे वर्ल्ड का वन क्वार्टर जो प्रोडक्शन है वो कौन देता है? ऑस्ट्रेलिया देता है बेटा। और ये ये on an average 345 million kilos का वूल प्रोडक्शन देता है, जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट है, ठीक है। तो कंट्री लेवल पे हमारा ऑस्ट्रेलिया का नाम हो गया और स्टेट लेवल पे कौन हो गया? राजस्थान हो गया, ठीक है, जो 85% प्रोडक्शन देता है। चलो अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, which country is is first in milk production in the world. तो कौन सा कंट्री है जो मिल्क प्रोडक्शन में सबसे ज्यादा आगे है? इंडिया, यूएसए, चाइना और पाकिस्तान। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? मिल्क प्रोडक्शन में सबसे आगे लीडिंग कंट्री कौन सा है? इंडिया, यूएसए, चाइना और पाकिस्तान। अब बताइए। और गाइज अगर सेशन अच्छा लग रहा है, इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो यार सेशन को लाइक और शेयर भी कर सकते हो, है ना। चलो अब बताओ, इंडिया, ओके शामू वर्मा का आंसर आया है इंडिया। आकाश चौधरी, विजय लक्ष्मी, शाकिर, सत्यरंजन, ओके, नदीशा, सीना यादव, अमित कुमार, कुलदीप, आदित्य बेहरा, आकाश चौधरी, हर्षवर्धन, हाँ, नीलम, अच्छा नीली, नीलिमा नाम है शायद, ओके, चंद्रशेखर, गणेश कुमार, मनीषा, ओके, सारे स्टूडेंट कह रहे हैं India is correct. Riya also saying A is correct. हाँ गाइस बिल्कुल बिल्कुल, तो ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, that will be India, ठीक है। इंडिया का मिल्क प्रोडक्शन में अभी सबसे लीडिंग लीडिंग कंट्री है, ठीक है। India is the world world largest, uh, milk producer and India produce 22% of the global production. तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। ग्लोबल प्रोडक्शन में अगर हम बात करें तो 22% का प्रोडक्शन कौन देता है? इंडिया देता है, ठीक है। And the other country followed by the production is United State of America, China, Pakistan and Brazil. अब इसके बाद आप सीक्वेंस भी इसका लर्न कर सकते हो। हाँ, इंडिया में एमपी एंड राजस्थान, ठीक है, ओके। तो गाइज इसके बाद आप सीक्वेंस भी लर्न कर सकते हो। इंडिया के बाद आता है United State of America, okay, USA, then आता है आपका China, then Pakistan and then Brazil, okay. तो ये मिल्क प्रोडक्शन में कंट्रीज के लीडिंग कंट्रीज है, ओके। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं guys, which one of the following is the leading state in the milk production in India. तो इंडिया में मिल्क प्रोडक्शन में सबसे बड़ा कंट्री, सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन करने वाला कौन सा कंट्री है? उत्तर प्रदेश होगा, <coughs> उत्तर प्रदेश होगा, राजस्थान होगा, आंध्र प्रदेश होगा या फिर गुजरात होगा। अब बताइए गाइस करेक्ट आंसर क्या होगा? अगर हम इंडिया के स्टेट्स की बात करें तो इंडिया के स्टेट में सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन करने वाला कंट्री कौन सा है? जल्दी बताओ। हाँ, महेश प्रसाद का आंसर आया है ए, विजय लक्ष्मी ए, ओके, एग्री बाबा यूपी, ठीक है, शाकिर अली यूपी, ओके, सत्यरंजन आकाश यूपी, अ, श्यामू वर्मा, गिन्नी, कुलदीप, सीना यादव, हर्षवर्धन, मनीष, ऋषि सुनक, okay, Amit Kumar, very good guys, बिल्कुल सही आंसर दिया है यूपी, ठीक है, यूपी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि उत्तर प्रदेश, ओके। तो Uttar Pradesh is the highest milk producing state in the India and it contribute 18% of the total product, total produced in milk in India. तो इंडिया में जितना भी मिल्क, अ, प्रोड्यूस होता है उसमें से अकेला 18% कौन प्रोड्यूस करता है? यूपी करता है, ठीक है। तो गाइज ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए, which Indian state have the highest number of goats? कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा गोट्स हैं? राजस्थान में है, वेस्ट बंगाल में है, उत्तर प्रदेश में है या फिर बिहार में है? बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? बताइए यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा? Which Indian state have highest number of goats? कौन से इंडियन स्टेट में गोट्स के नंबर सबसे ज्यादा है? बताइए। राजस्थान में होंगे, वेस्ट बंगाल में होंगे, उत्तर प्रदेश में होंगे या फिर बिहार में होंगे? बताइए फटाफट से बताइए। Very good, Rajasthan, okay, Amit Kumar, Manisha, अ, Vijay Lakshmi, M S Rathore, Harshvardhan, Shyamu, अ, Mahesh, Kuldeep, Ginni, all students are saying A is correct. सारे स्टूडेंट का आंसर ए आ रहा है, दैट इज राजस्थान, ओके। तो कौन सा स्टेट हाईएस्ट, अ, कौन से स्टेट में हाईएस्ट नंबर ऑफ गोट्स हैं बताइए? हाँ बिल्कुल गाइस, हम्म, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल में गाइस गोट्स के नंबर सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। अभी ये मैंने रिसेंटली चेक किया है, तो रिसेंट में तो गोट्स के नंबर ये वेस्ट बंगाल में ही सबसे ज़्यादा है, ठीक है। राजस्थान में अभी मैंने देखा तो नहीं है, ठीक है, अभी मैंने गोट्स में ही देखा था। आप एक बार चेक कर लीजिएगा अपने डाटा को जहाँ से आपने पढ़ा है, एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा गोट्स हैं, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हम देख लेते हैं। Fat content in the double toned milk is, तो डबल टोन्ड मिल्क में फैट कंटेंट कितना होता है? Two percent, one point five percent, two point five percent and one percent. यहाँ पर फैट कंटेंट मिल्क में सबसे ज्यादा, डबल टोन्ड मिल्क में फैट कंटेंट कितना होता है? टू परसेंट होगा, वन पॉइंट फाइव परसेंट होगा, टू पॉइंट फाइव परसेंट होगा या फिर वन परसेंट होगा? बताओ। वेस्ट बंगाल, चलो एक बार मैं डेटा चेक कर लूंगी, ठीक है, ये डेटा मैं एक बार चेक कर लूंगी, राजस्थान है या फिर वेस्ट बंगाल है, मैं एक बार दोबारा चेक कर लूंगी, ठीक है। चलो फिर कल की क्लास भी हमारी animal husbandry है, तो कल की क्लास में एक बार दोबारा से चेक करके बता दूंगी, ठीक है। वैसे मैंने रिसेंट चेक किया था तो रिसेंट में तो वेस्ट बंगाल ही बता रहा था, ठीक है। हाँ ओके ओके ओके, मैं कल एक बार दोबारा से चेक करके फिर आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है। कल की क्लास में हम लोग फिर से एक बार इस क्वेश्चन को कर लेंगे। चलो बताओ। 1.5%, ओके रिया 1.5%, ओके एक दशमलव पाँच प्रतिशत, बिल्कुल वेस्ट बंगाल, ठीक है मैम, हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, पर आप लोगों ने बोला है तो एक बार मैं दोबारा से चेक कर लूँगी, ठीक है। वैसे मैंने सही से देखा था एक दो बार चेक करके, क्योंकि ये वाला डाटा जो है ना ये चेंज होता रहता है कि हाईएस्ट नंबर ऑफ गोट्स किस में, हाईएस्ट नंबर ऑफ कैटल्स किस में, ये डाटा जनरली चेंज होता रहता है, तो इसलिए सोर्स थोड़ा सा अच्छा देखना पड़ता है, पर कोई बात नहीं है, मैं एक बार दोबारा देख लूँगी, ठीक है। 1.5%, ओके 1%, 1.5%, 1.5%, ओके ठीक है। बताओ बताओ गाइस क्या होगा करेक्ट आंसर इसके लिए? 1.5%, ओके ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम करेक्ट आंसर देखें तो देखो whole milk has 3.5%, tone milk has 2% and double tone milk is 1.5% and skim milk has 0% fat, ठीक है। तो कितना है भाई टोटल फैट? 1.5% है, ठीक है। तो यहाँ पर हर टाइप के मिल्क का है, तो ये जनरली कितना आता है? ये जनरली आता है आपका 1.5% फैट, ठीक है। देखो शिव, आ, ये शिवराज चौधरी ऐसा है कि डेटा चेंज होता रहता है, ठीक है। तो मैंने बोला है कि मैं कल की क्लास में एक बार दोबारा चेक करके बता दूंगी, ठीक है। तो इतना इशू करने का वो नहीं है, ओके। तो आई विल अगेन चेंज, क्योंकि मिस्टेक्स हर किसी से हो जाती है, राइट, ठीक है। तो एक बार आ, <clears throat> एक बार आप लोग भी चेक कर लीजिएगा, मैं इसको चेक करके कल की जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं कल की क्लास में आप लोग आ जाइएगा तो एक बार हम दोबारा से इसका डेटा डिस्कस कर लेंगे। वैसे मैंने अभी रिसेंट डेटा में ही देखा था तो वेस्ट बंगाल थी हाईएस्ट नंबर पे, पर एक बार मैं दोबारा से चेक कर लूँगी क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट भी राजस्थान बता रहे हैं, ठीक है। तो अब देख लेते हैं क्योंकि मैंने रिसेंट डेटा में चेक किया था, पुराने डेटा में तो राजस्थान है, लेकिन एक बार आप लोग भी चेक कर लीजिएगा, मैं चेक कर लूँगी, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, मैंने रिसेंट डेटा ही चेक किया है, उसके अकॉर्डिंग ही बताया आप लोगों को कि वेस्ट बंगाल है, ठीक है। और जो स्टूडेंट कह रहे हैं कि मैम गलत क्यों पढ़ा रही हो, तो एक बार आप लोग भी चेक कर लीजिए क्योंकि मैं पुराने वाला डेटा नहीं बताती हूँ, ठीक है, रिसेंट डेटा बताती हूँ, तो एक बार चेक कर लीजिए आप लोग भी, ओके, ठीक है। हाँ अब वेस्ट बंगाल है, ओके ओके, ठीक है गाइस, तो आप एक बार चेक कर लीजिए, ओके। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। अब इसके बाद ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। What is the boiling point of milk? Milk का बॉइलिंग पॉइंट क्या है? 10 degree centigrade, 107 degree centigrade, 100.5 degree centigrade and 110 degree centigrade. अब ये बताओ मिल्क का बॉइलिंग पॉइंट कितना है? What is the BP of milk? BP मतलब ब्लड प्रेशर नहीं, बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। चलो बताओ, what is the boiling point of milk? Milk का बॉइलिंग पॉइंट क्या है बताओ, बताओ। 100.5%, ओके, 100.5%, ठीक है ठीक है, वेरी गुड, ओके। 100 डिग्री भी आंसर आ रहा है, 100.5% दोनों हैं, ओके, 100.5, 100, ओके ओके। बताओ गाइस, बताओ क्या होगा। हाँ तो बिल्कुल 100, 100.5 डिग्री सेंटीग्रेड जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगर हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है, तो milk is a component of liquid which contain fat in the emulsion form, बिल्कुल इमल्शन फॉर्म में होता है, ठीक है, ग्लोब्यूल्स बनते हैं, and protein in the colloidal state and lactose are the true solution and the boiling point of milk is 100.5 degree centigrade. तो गाइज यहाँ पर आपका बीपी कितना हो जाएगा मिल्क का, 100.5 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। चलो अब <clears throat> गाइज ये हमारे आज के क्वेश्चन थे, ओके। तो I hope you all like the session, आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, राइट। तो गाइज सेशन को शेयर भी कर लिया कीजिए, है ना। और इसी के साथ साथ गाइज ये आपका IBPS AFO का बैच है, मेंस का बैच है, इसमें प्री इंक्लूडेड नहीं है, ओके, ये सिर्फ आपका मेंस का बैच है। तो जिन स्टूडेंट्स को मेंस के लिए प्रिपरेशन करनी है गाइस, आप लोग इनरोल कर सकते हो बैच में, और बैच में इनरोल करने के लिए आप एक कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो Y447। जैसे ही आप ये कूपन कोड अप्लाई करोगे आपको इस कूपन कोड पर मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट, यानी कि 77% का डिस्काउंट, और आप इनरोल कर सकते हो IBPS SO के बैच में, ठीक है। और गाइस कल की क्लास में भी बिल्कुल जुड़िएगा क्योंकि कल की भी आपकी Animal Husbandry की क्लास है।
ठीक है। तो कल की क्लास में भी हम लोग एक बार जो डाटा आप लोग बोल रहे थे कि मैम चेंज है चेंज है, तो एक बार मैं दोबारा से उस डाटा को चेक कर लूँगी, ठीक है। आप लोग भी उसे चेक कर लीजिएगा, फिर उसके बाद हम लोग कल की क्लास में उसे दोबारा से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो गाइस कल भी हमारी Animal Husbandry की क्लास है, तो गाइस कल भी आप लोग Animal Husbandry की क्लास सेम टाइम पे करिएगा, ओके। और बाकी ये हमारा बैच है IBPS SO का, तो इसमें आप इनरोल कर सकते हो। इसके अलावा जिन स्टूडेंट को बैच में पढ़ना है, ठीक है, जो स्टूडेंट ओनली बैच में पढ़ना चाहते हैं, मतलब किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट के बैच में, तो गाइज आप स्पेसिफिक सब्जेक्ट के बैचेस में भी पढ़ सकते हो, ठीक है। स्पेसिफिक सब्जेक्ट के बैचेस के लिए आपको क्या करना है, आपको इसमें स्पेसिफिक सब्जेक्ट के बैचेस भी हैं गाइज, तो आपको क्या करना है, Adda247 की साइट पर जाना है। मैं आपको स्पेसिफिक बैचेस भी बता देती हूँ जो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के हैं। हाँ जी, कल यही टाइम रहेगा क्लास का, तो आपको इसी टाइम पर आना है, ठीक है। ये ऑल कोर्सेज पर आपको जाना है। ऑल कोर्सेज में आप agriculture पर जाओगे, तो जैसे ही आप agriculture पर जाओगे आपको जाना है SO AFO के बैच में, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप जाओगे गाइज, ये स्पेसिफिक बैच है, ठीक है। ये जुनून जो कि मेरा बैच है, इसमें आपको animal husbandry and dairy sciences, plant pathology, crop physiology और एग्रोमेट्रोलॉजी की क्लासेस मिल जाएंगी, ओके। इसके अलावा ये IBPS SO का मेंस का बैच है, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। ये मीनाक्षी मैम का बैच है मंथन, ये इसमें आपको मिल जाएगी entomology, plant breeding, genetics, seed science, sericulture, apiculture की क्लासेस। ये अभय संदीप सर का करंट अफेयर्स का बैच है, अगर आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है तो आप इस इनके बैच में भी इनरोल कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा वर्चस्व, ये ये वर्षा मैम का बैच है, इसमें फॉरेस्ट्री, फिशरी, agriculture इंजीनियरिंग की क्लासेस आपको मिल जाएंगी, ओके। तो गाइज इन क्लासेस में इनरोल करने के लिए आप एक कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसका जो एक्चुअल प्राइस है 3199 है। आपको क्या करना है, व्यू ऑफर्स में जाना है और यहाँ पर जाकर के आप एक कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो। कूपन कोड हो जाएगा आपका Y447। जैसे ही आप इस कूपन कोड को अप्लाई करोगे, देखिए बैच के प्राइस 735 हो गया है ना। तो गाइज आप इनरोल कर सकते हो इन बैचेस में, ठीक है। मैम टफ क्वेश्चन चाहिए, देखो क्वेश्चन हर तरीके के आते हैं, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं कि बस इजी ही क्वेश्चन आ रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं बहुत टफ क्वेश्चन आते हैं। और टफ और ईजी आप किसको बोलते हो? टफ और इजी अगर आप नहीं पढ़ते हो ना तो वही क्वेश्चन आपके लिए बहुत टफ हो जाता है। जब आपने चीज़ें पढ़ी होती है ना तो वो चीज़ें आपके लिए बहुत ईजी हो जाती हैं, ठीक है। तो ये टफ और ईजी का पहले मैं आपको डिफरेंस बता देती हूँ, डेफिनेशन आप लोग जान लो कि डेफिनेशन कुछ नहीं होता टफ एंड ईजी का। अगर आप उसी चीज़ को पढ़ लेते हो तो ईजी हो जाती है, नहीं पढ़ते हो तो वही चीज़ बहुत टफ होती है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, एंड दैट्स वेरी गुड, वो बहुत अच्छी बात है, ओके। तो चलिए गाइस मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और कल की Animal Husbandry की क्लास भी ज़रूर से अटेंड करिएगा, okay. Bye bye, take care and all the best.